नमस्कार साथियों, elan vital Sumedha Kataria talks की ऊर्जा अपरिमित श्रृंखला की 28वीं कड़ी में आपका स्वागत है। आज निजी स्वतंत्रता या पर्सनल स्पेस पर बात करना चाहूंगे। साथियों, कभी आपने महसूस किया कि जब हम भीड़ में होते हैं या किसी सामूहिक आयोजन में, तो कुछ देर तो सब ठीक लगता है, फिर हमें बेचैनी होने लगती है और मन करता है बस अपने घर जाएं। और ऐसे आयोजन कितने ही चमक दमक वाले हों, ग्लैमर से भरपूर हों, फाइव स्टार से अधिक हमें अपने घर की नॉर्मल सी परिधि भाती है। अपनी चेयर, बेड, घर का सेक्रेट कोना जो सिर्फ हमारा होता है, वो बेहद अलग सा भर देने वाला सुकून देता है। क्या ऐसा नहीं होता? ये निजी स्पेस के भौतिक मायने हैं, पर ऐसी मांग भावनात्मक और मानसिक स्तर की भी होती है। ये एक सर्वविदित सच है कि हमें व्यक्तियों और स्थान की ऊर्जा प्रभावित करती है। जैसी भी ऊर्जा एमिट होती है, नेगेटिव या पॉजिटिव, हम भी इसी तरह अपनी ऊर्जा से दूसरों पर असर डालते हैं। इंसानी फितरत है कि हम पॉजिटिविटी को भरपूर जीना चाहते हैं, खुशम खुश रहना चाहते हैं, आनंदित। इसलिए जितने भी माध्यम हैं अभिव्यक्ति के, कहे या अनकहे, शब्द, बोल, भाव, भ्रिकुटी, हंसी, खुशी, आंसू, गीत, संगीत, शोर, चिल्लाहटें, रुदन, क्रोध, क्रंदन, मौन, ये सब हमें प्रभावित करते हैं। अब ये हमारे अपने सामर्थ्य की सीमा पे निर्भर करता है कि हम क्या, कितना, कब, कितनी मिकदार तक रिसीव कर सकते हैं। उपरोक्त किसी भी चीज की जरा सी अति की अवस्था हमें बेचैन कर देती है और हम उस स्थान, व्यक्ति, संदर्भ, स्थिति से अलहदा होना चाहते हैं। ये हमारी निजता की व्यक्तिगत मांग होती है जिसे सुना जाना चाहिए और सम्मान भी दिया जाना चाहिए, वरना हमारी ऊर्जाएं कुप्रभावित हो जाती हैं और हमारा स्वभाव भी खराब हो जाता है। निजी स्पेस हमारी निजता का परिचायक होता है, हमारा सुरक्षा जोन, हमारा अपने खुद के समीप हो पाने का वक्त, जहां हम पूरे वो हो सकें जो हम हैं। यह अंतःतल की मांग होती है स्व की, जो हमें ग्राउंडेड रखने में मददगार होती है।
हमारे मैच्योर मित्रगण, परिजन, प्रिय दोस्त उसे वैल्यू करते हैं, बशर्ते हम स्वयं भी दूसरों के उस स्पेस और निजता की मांग को महसूस कर तवज्जो देने, सम्मान देने का सामर्थ्य रखते हों। ये बहुत सूक्ष्म स्तर पे संवेदनाएं समझती हैं और इसे समझाया नहीं जा सकता, सिर्फ समझा ही जा सकता है। वो संबंध परस्पर ऊर्जित चार्जित रखने में समर्थ होते हैं, चिरायु होते हैं। ऐसे संबंधों में निजी, मानसिक, व्यवहारिक, भावनात्मक विकास का मार्ग हमेशा प्रशस्त रहता है। सोल लेवल पे ऐसे संबंध स्वतंत्रता के परिचायक होते हैं, जिनमें स्वीकार्य भाव स्वतः होने लगता है। कोई अतिशयोक्ति नहीं कि ऐसे संबंध दाता की कृपा होते हैं। बिना सूचना के अतिथियों का आना, डोरबेल का गलत वक्त पे बजना, बेवक्तन फोन की घंटे की कर्कशता या हमारा महसूस ना कि हमें फॉर ग्रांटेड लिया जा रहा है, या बेवजह ही छोटी-छोटी कर्टसीज को कैजुअली लिया जाना हमें दिक्कत देता है। ये हमें जिंदगी में खलल प्रतीत होता है और हमारी ऊर्जा एकदम से गड़बड़ हो जाती है, जिसकी वजह से हम वो सत्कार, सम्मान या वेलकम फील प्रदान नहीं कर पाते जिसके अतिथि अधिकारी होते हैं, या हमारा व्यवहार स्वतः वैसा हो जाता है जो सामान्यतः हमारी अपनी तहजीब, पारिवारिक संस्कारों के अनुरूप नहीं होता, जिससे बाद में हम बुरा महसूस करते हैं या माफी तक मांगने की जरूरत भी महसूस होती है हमें। और ये सब सहज भाव से देखें तो अवॉइडेबल है। थोड़ी सी ही सेंसिटिविटी और धैर्य की दरकार थी कि इस स्थिति में हम खुद डलने से बच पाते। अमूमन हम मार्जिन देते हैं, दूसरों के दृष्टिकोण से समझने का प्रयास करते हैं, पर हमारी भाव भंगिमाएं कहीं हमें ही धोखा दे जाती हैं। सामाजिक रूप में ही पर्सनल स्पेस की अहमियत नहीं होती, बल्कि घर में भी। बच्चों को पेरेंट्स को ना केवल स्पेस देना चाहिए और ये भी कि उस स्पेस को डिनाई नहीं करना चाहिए। उसी तरह पेरेंट्स के लिए भी ज़रूरी है कि सही और गलत को समझाएं और चॉइसेस रखें, पर बच्चों पर अपनी ही चॉइस को एक उम्र के बाद थोपना सही नहीं, वो चाहे ड्रेसेस के चयन को लेकर हो या लाइफस्टाइल को या करियर को लेकर ही क्यों ना हो। मुझे ऐसा लगता है कि बाज़ी दफ़ा हम खुद भी स्वयं को अपना यथोचित स्पेस देने में असमर्थ रहते हैं।
जैसे काम को बहुत अधिक तवज्जो देना या सामाजिक गतिविधियों में बहुत अधिक संलग्न रहना हमें कहीं खुद से भी दूर कर देता है। ऐसे में हमारा स्वभाव आहत होता है और व्यवहार धैर्यविहीन। जिंदगी के चंद लम्हे, जिंदगी के चंद लम्हे खुद के खातिर भी रखो, भीड़ में ज्यादा रहे तो खुद को तन्हा पाओगे। निजी स्पेस मूल जरूरत होती है, अ Necessity, जिसके बिना हम जी नहीं सकते। अगर हमें ये नहीं मिलता या मिल पाता, सुलभ हो पाता, तो हमारी ऊर्जा नेगेटिव या माइनस में चली जाती है, हमें घुटन होने लगती है। कहीं उस खुशी या आनंद की अनुभूति को पाने में हम असमर्थ रहते हैं जो हमें लगता है as a matter of course हमें मिलना चाहिए। हमारी अपनी ग्रोथ बैक सीट ले लेती है और नेगेटिव साइकिक इंप्रेशंस अंकुरित होने लगते हैं। हमारी स्थिति जातक सी होती है जो विशेष नक्षत्र के दो बूंद जल को तड़पता है। नकारात्मकता का वर्तुल भंवर हमें भटकाए रखता है और हमारी सकारात्मक क्षमताएं कुंठित होकर कभी-कभी खत्म हो जाती हैं जब ऊर्जा का ग्राफ नीचे आने लगता है। बड़ी महीन सी झिल्ली की मानिंद निजी स्वतंत्रता या स्पेस की मांग या जरूरत हमारी या हमारे अपनों की जिंदगी को जन्नत या दोज़ख बनाने का मादा रखती है। साथियों, बहुत सूक्ष्मता से इस विषमता को हैंडल करना चाहिए। इसे अगर मांगना पड़ता है तो दिक्कतें ही दिक्कतें हैं। जहां संबंधों में प्यार मोहब्बत से अधिक आदर भाव होता है, वहां दूजे के लिए स्वतः ही वो स्पेस उपलब्ध रहता है। संवेदनाओं की धूप पे जीना किसे भला नहीं लगता, और कौन नहीं चाहता स्नेह से नवाजे जाना, प्यार से सराबोर जीवन, अपनों के सानिध्य में जीना। पर कहीं ऐसा ना हो कि हमारी ओर से दूसरों को ये बंधन प्रतीत हो। कहीं ना कहीं नॉन नेगोशिएबल होता है निजी स्पेस। धैर्य, सहनशीलता और सबसे बढ़ के सेंसिटिविटी और काइंडनेस सामंजस्य बनाए रखने में बखूबी भूमिका निभाते हैं। गरिमा, ग्रेस और भावों की गहनता संबंधों की लचीली मिट्टी को बिखरने से रोकती है। निजता के हर स्पेस की मांग ही खत्म हो जाए, ये थोड़ा रेयर है। अनकंडीशनल लव का उदय सरेंडर और आध्यात्मिक इवॉल्वमेंट के बिना संभव नहीं होता।
जैसे निजी स्वतंत्रता का एहसास अजब सा उल्लास जोश भर देता है, ऊर्जा का ग्राफ ऊंचा कर देता है, उसी अम्ब्रेला के दायरे में आता है पर्सनल स्पेस। 300 वर्ष पूर्व जीन जाक रूसो का कथन, man is born free but everywhere he is in chains, और ये तथाकथित चेन्स उन निजी, पारिवारिक, सामाजिक सिस्टम के दायरों को परिभाषित करती हैं जिनमें हम स्वयं को सुरक्षित महसूस करते हैं। इन दायरों के मखसूस मायने हैं क्योंकि मानवीय संबंधों के ताने बाने ही जीवन को सार्थकता, सारगर्भिता, अर्थ और अहमियत प्रदान करते हैं और उनसे संबद्ध जुड़ाव जिंदगी के प्रति उत्साह को बनाए रखने में महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। वास्तव में कंट्रोल या नियंत्रण की प्रवृत्ति के विपरीत है पर्सनल स्पेस का कॉन्सेप्ट। हर संबंध, चाहे वो पारिवारिक हो या स्नेह प्यार का या प्रोफेशनल क्षेत्र में, निजी तरीन संबंधों में भी हर व्यक्ति को अपनी निजता को तरजीह देने का और उसे प्रोटेक्ट करने का पूर्ण अधिकार है। इसका अर्थ कहीं मर्यादित जवाबदेही, अकाउंटेबिलिटी से परे होना या उसका हनन नहीं है, बस सूक्ष्म सी झिल्ली है जिसका अक्स संवेदनाओं की गहन दृष्टि से ही बांचा जा सकता है। ये कुछ ऐसा है कि one should command respect, it can not be demanded. आपसी स्नेहिल संबंध तंदों की गिरहें सुरक्षित रखने के लिए मांग नहीं, संवेदनशीलता भरी तांग जरूरी है। साथियों, बड़ा निजी सा बन गया है आज की चर्चा का विषय और हर एक के अनुभव का अपना सीमित दायरा होता है जो मेरा भी है। इसलिए खुलकर अपने कमेंट्स से जरूर अवगत करवाइएगा। जल्द ही फिर मिलेंगे। जय हिंद। नमस्कार साथियों, elan vital Sumedha Kataria talks की ऊर्जा अपरिमित श्रृंखला की 28वीं कड़ी में आपका स्वागत है। आज निजी स्वतंत्रता या पर्सनल स्पेस पर बात करना चाहूंगे।
साथियों, कभी आपने महसूस किया कि जब हम भीड़ में होते हैं या किसी सामूहिक आयोजन में तो कुछ देर तो सब ठीक लगता है, फिर हमें बेचैनी होने लगती है और मन करता है बस अपने घर जाएं। और ऐसे आयोजन कितने ही चमक दमक वाले हों, ग्लैमर से भरपूर हों, फाइव स्टार से अधिक हमें अपने घर की नॉर्मल सी परिधि भाती है। अपनी चेयर, बेड, घर का सेक्रेट कोना जो सिर्फ हमारा होता है, वो बेहद अलग सा भर देने वाला सुकून देता है। क्या ऐसा नहीं होता? ये निजी स्पेस के भौतिक मायने हैं, पर ऐसी मांग भावनात्मक और मानसिक स्तर की भी होती है। ये एक सर्वविदित सच है कि हमें व्यक्तियों और स्थान की ऊर्जा प्रभावित करती है। जैसी भी ऊर्जा एमिट होती है, नेगेटिव या पॉजिटिव, हम भी इसी तरह अपनी ऊर्जा से दूसरों पर असर डालते हैं। इंसानी फितरत है कि हम पॉजिटिविटी को भरपूर जीना चाहते हैं।